Tanning को कैसे रिमूव करें? क्या आप सब कुछ ट्राई कर चुके हैं और आपकी tanning रिमूव नहीं हो रही है? अगर हाँ तो ये वीडियो आपके लिए है। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे tanning क्या होती है, कैसे हम इफेक्टिवली इसे रिमूव कर सकते हैं, कौन सी सनस्क्रीन्स हेल्प करती हैं इसे प्रिवेंट करने में, कौन सी best tan removal creams हैं, एंड हम डिस्कस करेंगे कौन सी home remedies हेल्प करती हैं नेचुरली tan को कैसे हम रिड्यूस करें, कौन सी Soaps हेल्प कर सकती हैं और क्या हम tan को एक दिन में रिमूव कर सकते हैं। ये सारे TIMESTAMPS मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंशन किए हैं। हाय, मैं zolie skin clinic दिल्ली से dermatologist डॉक्टर निरुपमा और मैं इस चैनल पे स्किन और हेयर से रिलेटेड वीडियोस बनाती हूँ। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और आप हमें इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। तो आइए डिस्कस करते हैं tanning कैसे होती है।
हमारी स्किन के ऊपर के पार्ट को हम एपिडर्मिस बोलते हैं। इसमें छोटे छोटे सेल्स होते हैं और इसमें एक स्पेशल टाइप ऑफ सेल होता है जिसे हम बोलते हैं मेलानोसाइट, जो कि हमारी स्किन में मेलानिन पिगमेंट बनाता है। जो मेलानिन पिगमेंट है ये हमारी स्किन का प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म है हार्मफुल यूवी रेज से हमें बचाने के लिए। बट अगर बहुत ज़्यादा sun exposure होता है तो मेलानिन प्रोडक्शन काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है, हमारी स्किन पिगमेंटेड हो जाती है, टैंड हो जाती है और बहुत ज़्यादा लाइन्स रिंकल्स भी जल्दी आने लग जाती हैं।
तो जैसे कि आपने देखा tanning कैसे होती है। अब diagnose करना ज़रूरी है कि आपको tanning है या फिर पिगमेंटेशन है, मेलाज्मा है। तो अगर आपको tanning होती है तो यूजली ये यूनिफॉर्म रहती है और sun exposure के बाद होती है, और अगर पिगमेंटेशन होता है तो थोड़ा पैची होता है और sun exposure से इतना रिलेटेड होता नहीं है। साथ ही साथ अगर बॉडी पे tanning होती है तो टैन लाइंस दिखती है जहाँ पे क्लोथ से हमारी स्किन कवर्ड होती है। तो हम tanning को कैसे रिमूव कर सकते हैं? तो बेसिकली tanning या पिगमेंटेशन को रिड्यूस करने के लिए तीन तरीके होते हैं। एक, हमें एक्सेस sun exposure नहीं करना है और एक अच्छी सनस्क्रीन लगानी है। सेकंड, डीपिगमेंटिंग क्रीम यूज़ करनी है जिससे मेलानिन प्रोडक्शन कम हो। साथ ही साथ थर्ड थिंग है एक्सफोलिएशन। हमें अपर डेड सेल लेयर को धीरे धीरे करके रिमूव करना है जिससे कि जो एक्सेस पिगमेंटेशन है वो भी धीरे धीरे करके रिड्यूस होगी। अब हम डिस्कस करते हैं कि एक्सेस sun exposure हम कैसे प्रिवेंट कर सकते हैं और कौन सी सनस्क्रीन बेस्ट रहेगी। वेल, आपको सनस्क्रीन चूज़ करनी चाहिए जिसका एस पी एफ थर्टी या ज़्यादा हो, P A triple plus rating या ज़्यादा हो और वो ब्रॉड स्पेक्ट्रम हो। ब्रॉड स्पेक्ट्रम यानी कि वो यू वी ए और यू वी बी दोनों के अगेंस्ट आपको प्रोटेक्शन दे। साथ ही साथ आपको सनस्क्रीन को रीअप्लाई करना है टू टू थ्री आवर्स में एंड आपको adequate amount of sunscreen use करनी है, two finger length sunscreen face और नेक पे। मैंने कुछ अच्छी सनस्क्रीन यहाँ पे मेंशन किए हैं और इनके जो लिंक हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मेंशन किए हैं। अब कई लोग बोलते हैं कि हम सनस्क्रीन यूज़ करते हैं तब भी हम टैन होते हैं। वेल, ऐसा हो सकता है कि आप इतनी ज़्यादा सनस्क्रीन ना लगा रहे हो और उसे रीअप्लाई ना कर रहे हो, बट अगर आप ये भी करते हो तो कई बार आप टैन हो सकते हो। क्यों? क्योंकि आपको ये चीज़ समझने की ज़रूरत है कि सनस्क्रीन हंड्रेड परसेंट प्रोटेक्टिव नहीं होती। आपको उसके साथ साथ वाइड ब्रिम्ड हैट यूज़ करने की ज़रूरत रहती है, कई बार नेक बफ, एंड ज़रूर देखें कि आपकी हैट और नेक बफ की यू पी एफ रेटिंग हो। साथ ही साथ आप पोलराइज सनग्लासेस यूज़ कर सकते हो, अम्ब्रेला यूज़ कर सकते हो और जो टेन टू फोर पी एम का टाइम होता है जहाँ ज़्यादा इंटेंस सनलाइट होती है वो टाइम आप बाहर ना बिताओ। अब हम बात करते हैं tan removal creams के बारे में और कौन सी बेस्ट क्रीम्स हैं।
Well, tan removal cream कोई मिरेकल क्योर नहीं होती, ये भी टाइम लेती हैं tanning को रिड्यूस करने में। इनके जो इंग्रेडिएंट्स होते हैं वो डीपिगमेंटिंग होते हैं, जैसे कि kojic acid, arbutin, tetrahydrocurcumin, azelaic acid, vitamin C. साथ ही साथ कुछ tan removal creams में होते हैं एक्सफोलिएंट्स, जो कि एक्सफोलिएट करते हैं अपर डेड सेल लेयर्स को धीरे धीरे करके रिमूव करते हैं, रिड्यूस करते हैं। तो इनके अंदर इंग्रेडिएंट्स जो होते हैं lactic acid, salicylic acid, glycolic acid, mandelic acid, ऐसे इंग्रेडिएंट्स होते हैं। और जो अच्छी tan removal creams होती हैं उनमें इन सारे इंग्रेडिएंट्स के कुछ कुछ कंपोनेंट्स होते हैं, कुछ कुछ परसेंटेज होती हैं। मैंने कुछ अच्छी pharmacy based tan removal creams mention की हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे और यहाँ पे। बट ये आपको यूज़ कैसे करनी है? वेल, ज़्यादातर जिनमें एक्सफोलिएंट्स होते हैं जैसे glycolic acid, lactic acid, mandelic acid, उन्हें आपको रात को यूज़ करना रहता है। एंड uh, ये आपको अपनी डॉक्टर की सलाह के बाद ही यूज़ करनी चाहिए, क्योंकि वो आपको अच्छे से बता पाएंगे कि आपको ये कैसे यूज़ करनी है। अगर आप इसे सही से यूज़ नहीं करते तो कई बार ये इतनी इफेक्टिव नहीं होती है। अब हम डिस्कस करते हैं कौन सी बेस्ट Soaps है tanning को रिमूव करने के लिए। आपने बहुत सारे वीडियोस देखे होंगे जिसमें कोजिक एसिड सोप, ग्लूटाथायोन और टर्मरिक Soaps को बताया गया है tanning को रिमूव करने के लिए। बट आपको सोचना ये है कि जो सोप होती है उसका बहुत शॉर्ट कॉन्टैक्ट टाइम होता है आपकी स्किन के साथ, तो वो इतनी जल्दी टैन को नहीं रिमूव कर सकती। तो Soaps इतने इफेक्टिव नहीं होते tanning को रिमूव करने के लिए। क्या सबसे अच्छा तरीका है tanning को ट्रीट करने का? वेल, सबसे अच्छा तरीका है इसे प्रिवेंट करना, कि आप tanning ही ना होने दें। तो आपको यूज़ करना है sunscreen, hat, cap, umbrella, avoid करना है excess sun exposure 10 A M to 4 P M, जिससे कि आपको tanning ही ना हो। बट अगर आपको बहुत ज़्यादा tanning ऑलरेडी हो गई है और रिसेंटली हुई है तो आपको सबसे पहले तो अपना वाटर इनटेक बढ़ाना है, साथ ही साथ आपको फ्रूट्स, वेजिटेबल्स खाने हैं, एंटीऑक्सीडेंट्स लेने हैं, क्योंकि आपकी स्किन को डैमेज हो गया है, ऑक्सीडेटिव डैमेज और ज़्यादा बढ़ सकता है, स्किन एजिंग बढ़ सकती है, तो आपको एंटीऑक्सीडेंट्स लेने चाहिए जैसे कि vitamin C, vitamin E, glutathione, ये ले सकते हैं आप। और आपको home remedies जैसे कि लेमन जूस या फिर बेकिंग सोडा यूज़ नहीं करना है, क्योंकि इससे स्किन और ज़्यादा इरिटेट हो सकती है और ज़्यादा डैमेज हो सकती है और आपकी tanning और ज़्यादा बढ़ सकती है। क्या आप टैन को एक दिन में रिमूव कर सकते हो? वेल, ऐसा नहीं है, कोई टैन है कोई लेयर नहीं होता, ये आपकी स्किन में चेंजेस हो जाते हैं, पिगमेंटेशन बढ़ जाता है, तो टाइम लगता है इसे रिमूव करने में, रिड्यूस करने में। इवन अगर आप केमिकल पील्स या फिर लेजर्स कराते हो तब भी टैन एक दिन में नहीं जाता। क्या tanning नेचुरली रिमूव कर सकते हैं? वेल, हाँ, ये कर सकते हैं हम, बट ये थोड़ा स्लो प्रोसेस होता है एंड इसमें कई बार कुछ हफ्ते लग जाते हैं, महीने और कई बार साल भी लग जाते हैं। आपको इस दौरान क्या करना चाहिए? सनस्क्रीन यूज़ करनी चाहिए, मॉइस्चराइज़र यूज़ करना चाहिए, exfoliants, tan removal creams use करनी चाहिए, जिससे कि ये जो प्रोसेस है और ज़्यादा फास्ट हो और आपकी स्किन हेल्दी रहे। कुछ home remedies जो कि हेल्पफुल रहती हैं वो है 1 tablespoon honey and 1 tablespoon curd.
साथ ही साथ ब्लेंड कर सकते हो आप कुकुम्बर को और उसका जूस एक्सट्रैक्ट करके रॉ मिल्क के साथ मिक्स करके लगा सकते हो। साथ ही साथ एलोवेरा जेल यूज़ कर सकते हो, ये भी काफ़ी यूज़फुल रहता है। और मेरे पास बहुत सारे पेशेंट्स आते हैं जो कि tan removal करने की कोशिश करते हैं घर पे एंड काफ़ी इनफेक्टिव और हार्मफुल इंग्रेडिएंट्स यूज़ कर लेते हैं, जैसे कि lemon juice, hydrogen peroxide, baking soda. इससे स्किन और ज़्यादा इरिटेट हो जाती है और ज़्यादा डैमेज हो जाती है और कई बार पिगमेंटेशन और ज़्यादा बढ़ जाता है। एक बहुत कॉमन क्वेश्चन मेरे पास आता है कि हमारा tan क्यों नहीं जा रहा है। वेल, हो सकता है आप अभी भी सन में बहुत ज़्यादा टाइम बिता रहे हो जिससे कि आपकी स्किन डार्क हो रही हो, आपका tan नहीं जा रहा हो। सेकंड, आप हो सकता है अपनी स्किन को इतने अच्छे से एक्सफोलिएट ना कर रहे हो जिससे कि जो tan है वो धीरे धीरे करके रिमूव नहीं हो रहा, एक्सफोलिएट नहीं हो रहा डेड सेल लेयर। साथ ही साथ ये भी हो सकता है कि आपका डीप tan हो। जो डीप tan होता है वो कई बार बहुत टाइम लेता है जाने में, एज़ कंपेयर टू जो सुपरफिशियल या लाइट tanning होती है वो थोड़ी जल्दी चली जाती है। अब हम डिस्कस करते हैं कुछ क्लिनिक बेस्ड ट्रीटमेंट्स के बारे में जो कि tanning को रिड्यूस करने में, रिमूव करने में हेल्प करती हैं।
केमिकल पील हमारी स्किन को एक्सफोलिएट करती है जिससे कि पिगमेंटेशन और tanning रिड्यूस होती है। साथ ही साथ माइक्रोडर्माब्रेजन भी अपर लेयर्स को एक्सफोलिएट करता है जिससे tanning कम होती है। और कुछ मेडिफेशियल्स हैं जो एक्सफोलिएट और हाइड्रेट करते हैं। Q switch laser directly melanocyte को टारगेट करता है जिससे पिगमेंटेशन tanning रिड्यूस होती है। साथ ही साथ कार्बन लेज़र भी काफ़ी अच्छा प्रोसीजर है tanning को रिड्यूस करने के लिए। डर्माफ्रैक भी एक प्रोसीजर है जिससे कि tanning जो होती है वो रिड्यूस होती है, पिगमेंटेशन रिड्यूस होता है। एन सी टी एफ और पी डी आर एन कुछ नए प्रोसीजर्स हैं जो tanning और पिगमेंटेशन को रिड्यूस करते हैं।
तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा और आपको समझ आया कि tanning क्यों होती है, कैसे इसे ट्रीट किया जाता है, कौन सी best tan removal creams हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप एक थम्स अप साइन छोड़ सकते हैं कमेंट बॉक्स में और आप हमें क्वेश्चंस पूछ सकते हैं tanning से रिलेटेड, बाकी स्किन केयर और हेयर केयर से रिलेटेड, ताकि हम इसके बारे में और वीडियोस बना सकें, आपकी क्वेरीज को आंसर कर सकें। Thank you for watching.